Oxygen OS 11, Android 11, open beta 2 for OnePlus 6 and 6T।
बहुत तकलीफ होती है जब आप योग्य हो और लोग आपकी योग्यता ना पहचाने।
हेलो दोस्तों नमस्कार। अगर आप OnePlus 6 और 6T smartphone के यूजर्स हैं तो आप लोगों को यहाँ पर ओपन बीटा 2 का अपडेट देखने को मिल जाता है oxygen OS 11 के साथ में। इस अपडेट को आप अपने डिवाइस पर अपडेट करा सकते हैं, परंतु उससे पहले आपको मैं यहाँ पर कुछ जानकारी देने वाला हूँ कि इस अपडेट में आपको क्या कुछ देखने को मिल जाता है और ये अपडेट आपके लिए अपडेट करने लायक है या नहीं। तो सबसे पहले मैं आपसे बात करूँ, ये जो अपडेट है आपको बीटा 2 का देखने को मिलता है। ये अपडेट अगर सही रहा तो आपको स्टेबल का अपडेट जल्द ही देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर बीटा 3 का जब अपडेट आएगा तो आपको हो सकता है उसी के साथ में स्टेबल का फर्स्ट बिल्ड भी देखने को मिल जाए, अगर ये अपडेट सही रहा तो। इसी के साथ आपको अगर बीटा 3 के साथ में सही अपडेट देखने को नहीं मिला तो आपको बीटा 4 के साथ में स्टेबल का अपडेट देखने को मिलेगा। तो स्टेबल का अपडेट अब ज़्यादा दूर नहीं है, परंतु मुझे लगता है कि oxygen OS 12 के लॉन्च होने के लगभग में ही आपको oxygen OS 11 का पहला अपडेट देखने को मिलेगा। इसी के साथ आपसे मैं बात करूं यहाँ पर क्या कुछ चीज़ें फिक्सेस हुई हैं, तो सबसे पहले System के अंदर आपको optimize the overheating control management of third party app. Third party application को यहाँ पर मैनेज करना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है, क्योंकि एंड्रॉयड की जो प्रक्रिया है वो सीधी सीधी अपडेट हुई है इसकी एपीआई, तो इसके कारण से यहाँ पर थर्ड पार्टी एप्लीकेशन काफ़ी ज़्यादा हीट कर रहे थे, इस कारण से उनको ऑप्टिमाइज़ किया गया है। परंतु मुझे नहीं लगता कि पहले से बेटर ऑप्टिमाइजेशन हुई है जिस तरीके से एंड्रॉयड 10 पर ऑप्टिमाइजेशन है, क्योंकि यहाँ पर थर्ड पार्टी एप्लीकेशन जो भी होते हैं उनकी सभी की कंपेबिलिटी अलग-अलग होती है। जैसे कि मैंने यहाँ पर BGMI को प्ले किया तो उसमें मुझे यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा इश्यूज देखने को मिले, हीट हो रहा है डिवाइस, साथ में लैग भी कर रहा है, तो ये इशू मुझे देखने को मिले हैं। इसी के साथ अगर आप देखेंगे कि यहाँ पर ये इशू कब तक फिक्स होंगे, तो मुझे लगता है कि बीटा 3 या फिर बीटा 4 पर फिक्स हो जानी चाहिए। स्टेबल का जब अपडेट आएगा तो वो यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा फिक्सेस के साथ में देखने को मिल सकता है। इसी के साथ improve system stability and fix non issue, यहाँ पर System में स्टेबिलिटी हर बार की तरह लाई जाती है, वो भी दी गई है। इसी के साथ कैमरा के अंदर fix the issue of capture image can not be saved, यहाँ पर जो भी फोटोज़ को हम लोग कैप्चर कर रहे थे वो अनफॉर्चुनेटली कभी-कभी सेव नहीं होती थी, ऐसा इशू था, उस चीज़ को फिक्स किया गया है। ये इशू रैंडमली देखने को मिल जाता था। इसी के साथ नेटवर्क के अंदर 5G wifi connectivity को भी फिक्स किया गया है, उसे ऑप्टिमाइज किया गया है, जो कि यहाँ पर पहले से बेटर वर्क कर रहा है। परंतु मैं आपको बता दूं एंड्रॉयड 10 का जो अपडेट है लास्ट वहाँ तक अपडेट काफ़ी ज़्यादा बेटर है। बीटा की ये जो अपडेट है वो उतने ज़्यादा बेटर नहीं है आपके लिए, जो कि आप इन्हें डेली ड्राइवर्स के तौर पर यूज कर सकें। परंतु यहाँ पर आप देखेंगे तो मैंने यहाँ पर चेकआउट किया, जो OnePlus का क्लाउड है उसका एक पॉपअप देखने को मिल जाता है जो कि एरर कर देता है। कुछ इस तरीके से एप्लीकेशन क्रैश हो रहा है, साथ में गेम यहाँ पर बग काफ़ी ज़्यादा दे रहा है, इसके कारण से लैग हो रहा है, BGMI game को जब मैंने प्ले किया और यहाँ पर आप देखेंगे तो डिस्प्ले के अंदर कैलिब्रेशन है वो येलो टिंट के साथ में देखने को मिल रहा है। बिल्कुल ही सेम पहले मुझे OnePlus 7T सीरीज पर भी देखने को मिला था, उसी तरीके का देखने को मिल रहा है, परंतु आप इसे फिक्स कर सकते हैं कुछ इस तरीके से। नीचे जो ऑप्शन दिया गया है इसे आप डाउन कर देंगे तो कोल्ड की तरफ आप चले जाएंगे, आपकी डिस्प्ले यहाँ पर येलो कम देखने को मिलेगी। तो इस तरीके से इसको आप सॉल्व कर सकते हैं। तो ये कुछ इशूज यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं, परंतु आप अगर फिर भी अपडेट करना चाहते हैं अपने डिवाइस को तो मैं सबसे आसान तरीका बताऊं, oxygen updater application Google Play Store से आपको डाउनलोड करना है और उसके बाद आपको यहाँ पर एडवांस मोड इनेबल करते हुए फुल अपडेट बीटा का सेलेक्ट करते हुए डाउनलोड कर लेना है अपने डिवाइस के लिए और उसे System के द्वारा लोकल अपग्रेड के द्वारा अपडेट करा लीजिए, आप इसका एंजॉयमेंट कर सकते हैं। परंतु यहाँ पर कोई भी नया एंड्रॉइड सिक्योरिटी पैच लेवल नहीं दिया गया है, इस कारण से आप अगर oxygen OS 10.3.12 के अपडेट पर हैं तो आप अपने डिवाइस पर यह अपडेट अपडेट नहीं करा सकते हैं। मुझे ऐसा फील हो रहा है क्योंकि यहाँ पर Android security patch level latest नहीं है इस कारण से। साथ में आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी लिंक देखने को मिल जाएगी, वहाँ से भी डायरेक्ट डाउनलोड करके आप अपने डिवाइस पर बीटा 2 का अपडेट अपडेट करा सकते हैं। और अगर आप डाउनग्रेड करना चाहें तो ऊपर आई बटन में आपको लिंक मिल जाएगी, वो वीडियो देख करके आप डाउनग्रेड भी कर सकते हैं। स्टेप उसके फॉलो करने हैं और डाउनलोड लिंक आपको इस वीडियो में देखने को मिल जाएगी डाउनग्रेड करने के लिए भी। उम्मीद करता हूँ यह जानकारी आप लोगों को पसंद आई होगी। इसके लिए आप हमारी वीडियो पर लाइक और कमेंट करना ना भूलें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें क्योंकि मैं ऐसी ही वीडियो लाने की कोशिश करता रहता हूँ। Thank you. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।